अगर आपका भाग्य सो गया है तो आज मैं आपको एक उपाय बताने जा रहा हूँ, एक नहीं बल्कि तीन उपाय बताऊंगा, जिसको अगर आप कर लेंगे तो कर्म करते रहें, कर्म के साथ साथ अगर ये उपाय आप करेंगे तो सोया हुआ भाग्य आपका जग जाएगा। लेकिन सबसे पहले मैं अमित राय, jyotishwithraisahab के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। अगर आप पहली बार मेरे इस चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करिए। देखिए, अगर आपका भाग्य सो गया है तो उस भाग्य को जगाने वाला उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूँ। उपाय नंबर एक, करना क्या है कि आप एक मुट्ठी चावल लें और उसमें एक रुपए का सिक्का रखकर किसी भी शिव मंदिर में जाकर कोने में रख दें। कहाँ रखना है? शिव मंदिर आपको जाना है और उस मंदिर का जो कोना है वहाँ पर आपको रख देना है। उपाय नंबर दो, हर मंगलवार और शनिवार को एक डंठल वाला पान, जिसमें पान लेना उसमें डंठल हो, का पत्ता ले और हनुमान जी को अर्पित करें और साथ ही साथ लड्डू का भोग लगाएं। उपाय नंबर थ्री, एक सफ़ेद रुमाल में एक सौ एक दाने चावल और एक सुपारी रखकर उसे गांठ बांध दे और किसी भी घर के नज़दीक अगर मंदिर हो तो उसमें ले जाकर रख दे। आप ये उपाय करें, साथ ही साथ कर्म करते रहें। जो भाग्य में, कुंडली में जो भाग्य होता है वो नौवा घर होता है, तो ये आप प्रक्रिया करेंगे तो धीरे-धीरे आपका सोया हुआ भाग जागृत हो जाएगा। विश्वास के साथ ये प्रक्रिया करिए, यकीन मानिए आपका सोया हुआ भाग्य जागृत होगा और आप कोई भी शुभ कार्य करेंगे उसमें भाग्य आपका साथ देगा। तो है न कमाल का सूत्र। इतने देर तक आप हमारे इस चैनल पर बने रहे, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।